हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का हमारे चानल चलो फिल्म सुने में आज मैं एक्स्प्लेइन करने जा रहे है 2022 में एक बहुत ही अच्छी मूवी दिकश्मीर फाइस को तो लेट्स रोल अब दे इंट्रो और चलो फिल्म सुने यह मूवी कोई कहानी नहीं है यह पूरी तरह से सत्य घटना है जो कि कश्मीर में हो चुकी है और मूवी की स्टार्टिंग में हम देखते हैं 19 जैन्वरी 1990 के कश्मीर को जहाँ पर कुछ बच्चे क्रिकेट खेल रहे होते हैं जिसमें से एक का नाम होता है शिव यहाँ पर रेडियो में सच्चिन की बात चल रही थी जो कि अपने क्रिकेट के मैच में काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा था यहाँ पर शिव ने भी अच्छा परफॉर्म किया था तो वो सच्चिन का नाम खुशी से चिला करके बोलने लगता है और एक हिंदू क्रिकेटर का नाम सुनने के बाद वहाँ पर बहुत सारे लोग उसे मारना शुरू कर देते हैं और अब यहाँ पर उसका दोस्त अब्दुलाता है और उसे जैसे तैसे बचा करके निकल जाता है 1990 कश्मीर का वो वक्त होता है जहाँ पर कश्मीरी पंडितों को उनकी जगर पर रहने का हग उनसे चीना जा रहा था उन्हें मारा जा रहा था और उनकी वाइक और बेटियों को वहीं पर छोड़ करके जाने के लिए बोल रहे थे इस पूरे आतंक को मचाने वाले लीडर का नाम होता है फरूक एहमद दर जिसका पेट नेम होता है बिट्टा कराटे ऐसे ही हम अगले सीन में देखते हैं कि एक बेटी और इसकी मा को एक टेरिस्ट सौरी फ्रीडम फाइटर ऐसा बोल रहा था कि वो जाकर कि अपनी पती से बोल दे कि उसका पती तो वहाँ से भाग सकता है और उसे उसके पीछे अपनी पत्नी और अपनी बेटी को छोड़ना पड़ेगा ताकि वो उसके साथ गलत कर सके जाहिर है कोई भी पतनी ऐसा नहीं चाहेगी तो वो लोग उसे वहीं पर मार देते हैं और पूरे कश्मीर में इस वक्त यही चल रहा होता है यहां तक कि उन्होंने अपने बच्चों के दिमाग में भी यही सारी बकवास भर करके रखी होती है और वो लोग भी हमेशा एक ही बात बोलते रहते हैं कि या तो अपने धर्म को कनवर्ट करके मुसलिम मन जाओ नहीं तो यहां से भाग जाओ और नहीं तो वो तुम्हें मार देंगे यहां पर बिट्टक कराटे बहुत चारे हिंदू लोग को जबरदस्ती पकड़ पकड़ कर उन्हें मुसलिम भी बना रहा होता है और उन्हें जबरदस्ती बीफ खिला रहा होता है ताकि वो वहां की हिंदू मेजॉर्टी को माइनॉर्टी में कनवर्ट कर सके और ऐसा हो भी रहा था ऐसे ही हम next scene में एक आदमी को देखते है जिसका नाम होता है पुशकर पुशकर की family में उसका एक बेटा होता है एक बहु होती है और दो बच्चे होता है उनके दोनों बच्चों में से एक का नाम होता है शिव जो की movie की starting में cricket खिल रहा था और दूसरा बच्चा और भी ज़ादा छोटा होता है और उसका नाम होता है कृष्णा पुश्कर यहाँ पर हर शिवरातरी में शिव जी का रोल अदा करते थे और यहाँ पर वो उसी की प्रैक्टिस कर रहे होते हैं और उन्हें अपने कश्मीर से बहुत प्यार होता है ऐसे ही पुश्कर को पता चलता है कि उसका पोता अभी तक घर वापस नहीं आया है तो वो शिव को लेने के लिए अपने स्कूटर पर जाते हैं पर थोड़ा आगे जाते ही वो जीब भी खुदी ब्लास्ट हो जाती है दूसी तरफ यहाँ पर बिट्टा कराटे पुश्कर की घर जाता है जहाँ पर दूर से ऐसा देखने पर पुश्कर का बेटा जल्दी से एक अनाच के ड्रम के अंदर छिप जाता है तकि वो उसे मार न पाए पर अब यहाँ पर पुश्कर का पडोसी जिसके बेटे के नाम होता है अब दूर्जो की शिव का दोस्त होता है वही यहाँ पर बिट्टा कराटे को बता देता है कि पुश्कर का बेटा अनाच की ड्रम में छिपा हुआ है इसके बाद बिट्टा अंदर जाता है और हर किसी को पकड़ लेता है और पुशकर को वो उसकी पतनी शारदा के सामने ही गोलियों से मार देता है जो कि ड्रम के अंदर बैठा होता है अब यहाँ पर पुशकर भी आ जाता है और बहुत ज़ादा दुखी हो जाता है यहाँ प पून में सने वे चावल उठा करके शारदा को देता है और कहता है कि अगर उसने ये चावल खा लिये तो वो उसके बेटों की जान को बक्ष देगा और अगर ऐसा नहीं किया तो वो उन्हें भी जान से मार देगा और ये सीन यही शारदा के फेस पर ही कट हो जाता है नेक्स स तो वो उसके अस्थियों को ले करके कश्मीर आता है यहां पर उसके आने तक वहां पर कुछ लोग और भी आ जाते हैं जो कि पुशकर के ही कभी दोस्त वा करते थे और इनका नाम होता है महेश जो कि एक डॉक्टर था हरी जो कि अपने वक्त में एक डीजीपी था और पुलि ही होता है उसे हमेशा सही ऐसा लगता था कि उसके माता-पिता की मौत एक स्कूटर के एक्सिडेंट में हुई है कश्मीर में क्या हुआ था और इस सब कुछ में से सच क्या है कृष्णा इस हर बात से अंजान होता है अब सीन शिफ्ट होता है कृष्णा के कॉलेज पे जो क जहां पर आर्टिकल 370 को हटाया जा चुका है और इसी बात से बहुत सारे लोग इसके अगेंस्ट होते हैं और प्रोफेसर रादिका भी इन में से एक होती है उसे ऐसा लगता है कि कश्मीर को इंडिया का पार्ट नहीं होना चाहिए और यही बात वो कृष्णा को भी बोल हो रहा होता है तो रादिका उसे बोलती है कि उसे यहां के स्टूरेंट से कनेक्ट करना पड़ेगा और इसके लिए उसे ऐसा दिखाना पड़ेगा कि स्टेट की गवर्मेंट कश्मीर के लिए एक खत्रा है और इसी तरह से बोलते बोलते वो कृष्णा को मैनिपुलेट कर के अपनी साइट में कर रही होती है और अब सीन शिफ्ट होता है पास्ट में 1989 में इस मुवी में कई बार सीन प्रेजन्ट और पास्ट में शिफ्ट हुआ है तो आपको सब कुछ ध्यान से सुनना पड़ेगा यहां पास्ट में ब्रह्मदत एक IAS officer होता है और उसके पास pushkar help के लिए आता है क्योंकि ब्रह्मदत उसका दोस्त होता है वो यहां पर उसे बोलता है कि बहुत सारे लोग को protection की जरूरत है और उसके अपने बेटे का नाम लिस्ट में है मतलब कि उसके बेटे को बिट्टा कराटे ने हिंदुस्तान का मुख्बिर बता दिया है और इसलिए वो उसे मार सकता है यह सुनने के बाद ब्रह्मदत बोलता है कि वो उसके लिए security का इंतिजम कर लेगा इसके बाद यह लोग पुशकर के घर की तरफ निकलते है जहाँ पर पुशकर रास्ते में सबजी खरीटने के लिए रुखता है यहाँ पर जब वो 100 रपे की इंडियन करंसी वाली नोट देता है तो वो सबजी वाला उसको return में पाकिस्तानी करंसी की नोट देता है और ऐसा करने पर वो यह बोलता है कि तुम जिस कंट्री में रहोगे तुम्हें वहीं की नोट मिलेगी मतलब कि कश्मीर के वो लोग ऐसा मान चुगे थे कि कश्मीर पाकिस्तान का है और वहाँ पर पाकिस्तान की करंसी चलनी चाहिए यह देखने के बाद ब्रमबदत उसे तुरंती पुलिस वालों से पकड़वा करके जेल में डलवा देता है और वो लोग वहाँ से आगे निकल जाते है नकसीर में आसे यह ब्रमबदत कहीं जा रहा होता है तो वो देखता है कि बहुत सारी मुस्लिम वाड़ते हिंदू औरतों के खाने का समान फेकरी होती है और ब्रमबदत भी यहाँ पर उस वक्त इस चीज़ पर कुछ भी नहीं कर पाता है इस सब के लिए ब्रमबदत ने पीम से बात करने के विए कोशिश करी थी पर यहाँ पर पीम भी उसे ऐसा बोलते हैं कि कश्मीर के सीम के साथ उनकी बहुत अच्छी दोस्ती है इसलिए अगर वो कश्मीरी पंडितों के लिए कुछ भी करते हैं तो इससे उनकी फ्रेंशिप खराब हो जाएगी और अब नेक्सीन में हम देखते हैं कि कुछ एरफोर्स ओफिसर खड़े होते हैं जो कि ब्रमदत के घर के पास में होते हैं कि तभी वहाँ पर अचानक से कुछ ऐसे ही टेरिस सौरी फ्रीडम फाइटर आ जाते हैं जो उन्हें शूट करके मार देते हैं और वहाँ पर खड़े हुए पुलिस ओफिसर कुछ भी नहीं करते हैं क्योंकि वहाँ के बहुत सारे पुलिस ओफिसर भी इसी तरह से उन लोगों के सपोर्ट में होते हैं जो कि यहाँ पर हिंदूओ को मार रहे थे इसके बाद नेक सीन में ब्रहमदत यहाँ पर सीयम से बात करने के लिए जाता है जहाँ पर सीयम उसे ही जिम्मेदार ठहराने लगते हैं और कहते हैं कि वह आयास ओफिसर है और यहाँ पर शान्ती विगरत देखना उसका काम है वो उसे समझाने की कोशिश करता है कि उसकी बात नहीं माने जा रही है और वो कोई भी ओर्डर को पास करता है तो खुद उस सीयम के लोग यूस ओर्डर को रोग देते हैं और साथ में यहाँ से आतंक मचाने वाले लोगों को उसी की पार्टी फंट कर रही है पर सीयम यहाँ पर उसकी बातों पर जरा भी दियान नहीं देता है और अब हम सामने देखते हैं तो वहाँ पर बिट्टा कराटे के साथ ही मिला हुआ है और अब यहाँ से ब्रह्मदत चाहते वे भी कुछ नहीं कर सकता है क्योंकि पूरी पॉलेटिक सी उनके साथ मिली हुई है और अब सीयम शिफ्ट होता है प्रेजन टाइम में जहाँ पर सभी लोग साथ ने बैठे होते हैं कि तभी वहाँ पर ब्रह्मदत की वाइफ कृष्णा को उसके मम्मी पापा की फोटो दिखाती है यूँकि अभी तक कृष्णा ने अपने माबाप की फोटो भी नहीं देखी थी यूँकि जिस वक्त वो लोग वहाँ से भागे थे उस वक्त उनके पास इतना वक्त नहीं होता है कि वो अपने साथ कुछ समान को भी ले सके अब यहाँ पर ब्रंबदर जिनोसाइट के बारे में कुछ बोलता है तब ही वहाँ पर कृष्णा बोलता है कि कोई भी जिनोसाइट नहीं हुआ था यह सब कुछ एक डर्टी पॉलिटिक्स थी और उस रात पांच लाग कश्मीरी पंडित नहीं बलकि सिर्फ दो लाग कश्मीरी पंडिती निकले थे और उन्हें मारने वाले भी आर्मी के लोग थे और वो कश्मीर के लोग जो टेर्रिस बन रहे हैं उसके लिए भी हमी जिम्मेदार है क्योंकि अगर आप किसी के बच्चों को जीप से घसीटेंगे तो वो लोग बड़े होकर टेर्रिस टीप बनेंगे यहाँ पर क्रिश्ना का ब्रेन पूरी तरह से वाश्ड होता है और इसलिए वे ऐसी बाते बोल रहा होता है यह सुनकर के ब्रह्मुदत को गुस्सा आता है और गलती से उसके मूँ से कुछ ऐसा निकल जाता है जिससे कि क्रिश्ना को शक होता है अभी तक उसे जो बताया गया तो उसकी माता पिता की डेट के बारे में अब उसे लगता है कि वो सच नहीं था और अब उसके बहुत ज़दा पूछने के बाद फाइनली उसे पूरा सच बताया जाता है और एक बार सीन वापस से शिफ्ट होता है उसी वक्त में जहां पर बिट्टा कराटे शारदा को वो खून लगे चावल खाने के लिए बोलता है कि उसके बेटों को बहुत सारी गोलियां लगी होई है पर वो अभी भी जिन्दा है और वो जितना जल्दी कर सके वहाँ पर आ जाए महेश भी वहाँ पर आना ही चाता है कि तभी वहाँ पर हॉस्पिटल में एक टेर्रिस्ट आ जाता है जिसके दोसको गोली लगी होती है और उसका ब्लट गुरूप होता है ओ नेगेटिव ओ नेगेटिव यहाँ पर किसी भी डॉनर का ब्लट गुरूप नहीं होता है टो वो जबर्दस्ती एक patient का ही खुल निकालने लगते हैं एक बॉटल खून निकालने के बाद भी वो जान बूच कर और जादा खून निकाल रहे होते हैं ताकि उस पेशेंट की वहीं पर डेथ हो जाए और ये खून भी बॉटल से निकल करके जमीन पर गिरकर के वेस्ट हो रहा होते हैं और इसी तरह से उस बेचारे मरीज की भी डेथ हो जाती है और महेश भी पुशकर के पास नहीं पहुच पाता है और पुशकर के बेटी की भी मृत्ती हो जाती है ये बात वो कॉल करके ब्रमदत को बोलता है और साथ में ये भी बोलता है कि जब पूरे इंडिया के साथ भी ऐसा ही होगा तब याद रखना कि ब्रमदत भी उन्हीं कोलते हैं कि वो लोग भी बिट्टा कराटे के साइड में और इसलिए उन्हों ने शूट नहीं किया था डीचीपी को यह भी पता चलता है कि अब पुशकर अपनी बच्ची वे फैमिली के साथ यहां से निकल चुका है पुशकर को ले जा रहा होता है वही जर्नलिस्ट और व यह लोग बहुत ही धीमी आवाज में भारत माता की जै बोलते हैं कि वहां पर वह ऐसा कुछ जोड से भी नहीं बोल सकते थे वरना इसके लिए भी उन्हें मार दिया जाता कि तभी वहां घर के सामने वही टेर्रिस्ट में से कुछ लोग आते हैं और कहते हैं कि आप हमारे स साथ उनके साथ निकल जाता है नेक सीन में जब पुषकर अपनी बचे वे फैमली और दूसरे बहुत साय लोगों के साथ ट्रक में बैठ करके जा रहे होते हैं तब वो लोग रास्ते में देखते हैं कि उसी आदमी के और इसके बेटे की लाश एक पेड़ पर टंगी होती ह और अब सीन शिफ्ट होता है रफ्यूजी क्याम्प में जहाँ पर पुषकर की आई साइड वीक हो गई थी और वो जल्दी ही आधा अंदा हो सकता था यहाँ पर जो डॉक्टर होता है वो उसे महंगा लेंस लगवाने के लिए बोलता है लेकिन पुषकर की पेंशन में इत जिनका कभी कश्मीर घर हुआ करता था लेकिन उन्हें अपने ही घर से भगा दिया गया और अब यहाँ पर वो सभी लोग बस इसी आस में बैठे होते हैं कि एक दिन उन्हें कश्मीर वापस जाने का मौका मिलेगा ऐसे ही यहाँ पर एक दिन ब्रह्मपदत आता है जो कि आ होम मिनस्टर यह बोलता है कि यह सभी लोग पहाड पर रहने वाले हैं और अभी गर्मी में आ गए हैं इसलिए इनकी टेथ हो रही है इस तरह से यहाँ पर वहां के पॉलिटीशिन अपना पला जहाट रहे होते हैं यहां होम मिनस्टर सभी रफ्यूजी इसके सामने जाता ह जहां रफ्यूजी अपनी प्रॉब्लम्स को बता रहे होते हैं कि तबी वहां पर पुशकर आता है जिसने एक बोर्ड लिया होता है जिस पर लिखा होता है कि आर्टिकल 370 को हटाया जाना चाहिए अब पुशकर की आखे लगबग खराब हो गई होती हैं और वो मेंटली भ प्रंबदत को पहचान भी नहीं पाता है और वो बार बार सर्फ आर्टिकल 370 को हटाने की बात कर रहा था इसके बाद यहां बरदत्थ पुशकर की फैमिली से मिltा है और कहता है कि यहां पास में वो उने घर दिला सकते है और एक जॉब भी दिला दिला सकते है पुशकर की बाते सुन करके शिव बहुत ज़ादा डर गया होता है साथी में उसने भगवान का लॉकेट पहन करके रखा होता है तो वो उसे जल्दी से अंदर कर लेता है और उसे छिपा लेता है इसी से हमें समझ में आता है कि दीरे-दीरे करके वहां की कंडिशन ऐसी हो रही थी कि करने से डढ़ने लगे थे नेक्सीन में हम देखते हैं कि बिट्टा कराटे जो कि खुद एक क्रिमिनल था फिर भी वो मीडिया तक पहुच गया था और वहां पर उसका इंटरव्यू भी दिखाया जा रहा था यहां पर बिट्टा कराटे यह बोलता है कि उसने सिर्व 20-30 को मारा है और उन लोगों को इसने इसलिए मारा है क्योंकि वो लोग RSS के थे और वो खुद को एक Freedom Fighter बोलता है और यह सब कुछ देख करके पुशकर को बहुत बुरा लगता है क्योंकि वो खुद कई वक्स से कोशिश कर रहा था कि वो प्राइम मिनिस्टर से बात कर पाए लेकिन एक आम आदमी का प्राइम मिनिस्टर तक पहुचना बहुत मुश्किल होता है और जब वो कोई सही बात कर रहा हो तब तो और भी ज़्यादा मुश्किल होता है अब यहाँ पर Present Time में कृष्ण ये सारी बाते सुनकर के बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था योगि वो जिस college से आया था वहाँ पर उसे कुछ और ही सिखाया जा रहा था और अब कश्मीर में आ करके उसे जो सच्चा ही पता चल रही है वो बिल्कुल अलग है यही सब सोच्टे सोच्टे उसे याद आता है कि कैसे मरते वक्त उसे पुषकर ने कहा था कि उसकी अस्थिय यहाँ पुषकर की अस्थियों को ले करके कश्मीर रहा था यहाँ पर कश्मीर जा रहा है यह बात वो जाकर के प्रोफिसर रादिका को बताता है तो वो उसे कहती है कि वो अपने फोन में रिकॉर्ड करें कि कश्मीर के लोग क्या बोलते हैं साथी में वो उसे बिट्टा क कराटे की तरह है और उसी के साइड में और इसी लिए वो प्रोफेसर उने के बाद भी यहां के स्टूडेंट को मैनिपुलेट करती है यहां प्रेजन टाइम में कृष्णा और पुष्कर के सारे दोस्त पुष्कर के उसी पुराने घर में जाते हैं जहां पर उसके शिवजी के मंदर पर शिवजी की मूर्थी को हटा दिया गया था और वहां पर वही जहंडा लगा दिया था जो कि 30 साल पहले 1990 में टेर्रिस्ट लगा रहे थे अब यहां पर वो लोग इस जहंडे को हटा देते हैं और अब कृष्णा यहां पर पुष्कर की अस्तियों को बिखेर द अब्दुल होता है अब्दुल वही शिव का दोस्त यहां पर अब्दुल उसे बोलता है कि वो फोन में रिकॉर्ड करें और फिर अब्दुल बोलता है कि वो कभी भी कश्मीरी पंडितों के अगेंस्ट में नहीं था और साथ में उसके पिता तो कश्मीरी पंडित के अच् क्योंकि बिट्टा कराटे को अब्दुल के पिता नहीं बताया था कि पुश्कर का बेटा अनाज के ड्रम में छिपा हुआ है तो वो तो उसकी हेल्प नहीं कर सकता यहाँ पर हमें ये समझ में आता है कि उस वक्त अब्दुल ते छोटा था तो हो सकता है कि उसे पूरा सच ना पता हो और बड़े होते होते हो उसके पिता ने उसे यही सब कुछ सिखा दिया हो कि उन्होंनों उते हल्प की थी और कश्मीरी पंडित अपनी मर्जी से ही भाग रहे थे अब यहाँ पर कृष्णा बिट्टा कराटे से मिलता है जाबर बिट्टा कराटे भी यही बोलता है कि उसने किसी को भी नहीं मारा था और कश्मीरी पंडित खुदी यह जगे छोड़ करके जा रहे थे और उन्हें मारने वाले आर्मी ओफिसर्स थे और वो यहाँ पर अपना comparison भगत सिंग, राजगुरू और सुकदेव जैसे बड़े-बड़े freedom fighter से कर देता है और यह सब को सुनने के बाद एक बार फिर से कृष्णा को यही लगता है कि जो वो कह रहे है वो सही है और इसी बात पर जाकर कि वो ब्रंबदर्द से जगड़ा भी करता है वो उसे कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था मतलब कि कोई भी genocide नहीं हुआ था और कश्मीरी पंडितों को मारने वाले आर्मी के officers थे यह सुनने के बाद अब ब्रंबदर्द को बहुत गुस्सा आता है और वो उसे तीन फाइल दिखाता है इन तीन फाइल में आज तक जितनी भी news निखली होती है कश्मीरी पंडितों के साथ क्या हुआ है इसके बारे में उसने सब के cut-out चिपका करके रखे होते है और ये सब कुछ देखने के बाद फाइनली कृष्णा को समझ में आता है कि reality में उनके साथ क्या हुआ था यहाँ पर उसकी मा शार्द और उसके भाई शिव की फोटो होती है जिसे की बिट्टा कराटे नहीं मार दिया था और अब यहाँ से scene shift होता है दोबारा से उसकी university में जहाँ पर अब वो वापस आ चुका था और यहाँ पर प्रोफेसर राद का proper एक song गारी थी जो सभी student को कश्मीर को लेकर के miss guide कर रहा है लेकिन जब आप कोई भी बात है किसी गाने में सुनते है तो जाहर है कि वो आपको याद रह जाती है और इसी तरीके से student को miss guide real में भी किया जाता है यहाँ पर कृष्णा को देखने पर प्रोफेसर रादिका को लगता है कि अब वो उसी के side में बोलेगा तो वो उसे mic दे देती और speech बोलने के लिए कहती है और अब यहाँ पर कृष्णा बोलता है कि बहुत सालों पहले एक रिशी मुनी कश्मीर गए थे जिनका नाम था रिशी कश्चम और वहाँ पर जा करके उन्होंने बहुत वक्त तक साधना की थी जिसके बाद उन्हें ग्यान मिला और उन्ही के नाम पर इस स्टेट का नाम कश्मीर बढ़ा ऐसे ही करते करते बहुत सारे रिशी मुनी और बहुत सारे ग्यानी लोग कश्मीर में गए और वहाँ पर उन्होंने रिसर्च की और इसी तरह ऐसे बहुत सारे पंडितों ने मिल करके कश्मीर को बसाया पर एक दिन वहाँ पर कुछ इसलामे का है जो कि शुरू में तो वहाँ पर शरड लेने के लिए आये थे और कश्मीरी पंडितों ने उन्हें रहने भी दिया और दिरे दिरे करके उन्हें पता चला कि कश्मीर कितना जाधा खास है और फिर उन्होंने वहाँ पर कश्मीरी पंडितों के उपर अटैक करना शुरू कर दिया उन्होंने कश्मीरी पंडितों को मारा उन्हें जबर्दस्ती कलमा पढ़वाया और उन्हें बीफ खिलाया उनकी बेटी और उनकी वाइफ के साथ रेप किया और इसी तरह से धीरे-धीरे उन्होंने मिजॉर्टी में रहने वाले कश्मीरी पंडित को वहाँ पर माइनॉर्टी में बना दिया और पांच राख कश्मीरी पंडित वहां से भाग गए आज हमारे पास तो पूरी पूरी आजादी है कि हम यहां से अपने घर जा सकते हैं और कोई हमें रोक नहीं सकता है अपने घर जाने के लिए लेकिन कश्मीरी पंडितों को उनके घर से निकाल करके भगा दिया गया और अब वो अपने घर भी नहीं जा सकते थे उसकी पूरी स्पीच में कई बार लोगों ने उसे रोकने की कोशिश भी की पर अब कृष्णा को सत समझ में आ गया था और वो इसलिए बिना रुके बोलता रहा अब उसने अपनी मा की और अपने भाई की भी पूरी स्टोरी सुन और वो यहां पर आर्मी की ड्रेस पहन कराता है वो यहां पर बच्चे वे आर्मी ऑफिसर से बोलता है कि उनकी ड्यूटी शिफ्ट हो गई है इसी के साथ वो वहां के पूरे आर्मी के एरिया पर कभजा कर लेता है और फिर वो लोग यहां पर शार्दो को और हर किसी को मार देते हैं यह सीन बहुत ही जादा कड़वे सच और इमोशनल वाला होता है तो इसे explain करना या फ़र देखना काफी जादा मुश्किल होगा और यही इस movie का last scene होता है जहां पर सारे बचे वे कश्मीरी पंडित भी मारे जा रहे थे हैं तो अगर आप लोगों कश्मीरी पंडित के साइट से सारा सच देखना है तो प्लीज एक बार इस movie को जरूर देखेगा तो मलते हैं नेक्स वीडियो के साथ बाबाई